तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग 50 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इलेक्ट्रिक Locomotive से रिलेटेड, जिसमें कन्वेंशनल और three phase दोनों के क्वेश्चन होंगे। कुछ क्वेश्चन WAG 12 से रिलेटेड भी है। अगर इस 50 क्वेश्चन में आप 40 प्लस से ज़्यादा स्कोर कर रहे हैं, मतलब लोको के बारे में आपकी जानकारी काफ़ी अच्छी है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। शुरुआत करते हैं वीडियो की। फर्स्ट क्वेश्चन है, SJ in WAG7 Loco are connected in. WAG7 में SJ कैसे कनेक्टेड होता है? Series of RS resistance, parallel of RS resistance, series of RPS resistance, none of these. तो इसका करेक्ट आंसर होगा series of RS resistance. ये कैसे कनेक्ट होता है? तो SJ क्या होता है, RS क्या होता है और RPS क्या होता है, ये देखेंगे। SJ मतलब होता है शंट इंडक्टेंस। शंट इंडक्टेंस जब लोको को स्पीड, लोको के स्पीड को बढ़ाना होता है फील्ड वीकनिंग के द्वारा, MPS use करके जब हम लोको के स्पीड को बढ़ाते हैं तो उस टाइम ये SJ फंक्शन में आता है। RPS होता है permanent shunt resistor, RPS permanent shunt resistor. ये ट्रैक्शन मोटर के फील्ड वाइंडिंग के पैरेलल में होता है। ट्रैक्शन मोटर के फील्ड वाइंडिंग, जैसे ये अगर ट्रैक्शन मोटर का फील्ड वाइंडिंग है MF, इसके साथ परमानेंटली कनेक्टेड होता है RPS, और इस RPS के साथ RS शंट रेसिस्टर कनेक्टेड रहता है। शंट रेसिस्टर, बहुत सारे शंट रेसिस्टर होते हैं, वो इसके साथ कनेक्टेड होता है, और इस शंट रेसिस्टर के साथ, इस RS के साथ इसके सीरीज में SJ कनेक्टेड होता है। तो हम कह सकते हैं कि RS रेसिस्टर के साथ सीरीज में SJ कनेक्टेड है। तो फर्स्ट क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। पैरेलल ऑफ RS नहीं होगा। Series of RPS, RPS के साथ सीरीज में कुछ नहीं है, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा। सेकंड क्वेश्चन है, DC link voltage of WAG9 Loco is. WAG9 Loco के DC लिंक का वोल्टेज कितना होता है? तो DC लिंक WAG9 के ट्रैक्शन पावर सर्किट का एक पार्ट है जो लाइन इन्वर्टर और ड्राइव इन्वर्टर के बीच में होता है और इसका वोल्टेज होता है 2800 वोल्ट डीसी। तो इसका करेक्ट आंसर डी है। थर्ड है which type of bearing are used in axle box of wheel set. Wheel set के एक्सल बॉक्स में किस टाइप की बेयरिंग होती है? व्हील सेट के एक्सल बॉक्स में सिलिंड्रिकल रोलर बेयरिंग लगी होती है। बॉल बेयरिंग ऑक्सिलरीज मोटर्स में लगे होते हैं। तो थर्ड का बी ऑप्शन करेक्ट है। फोर्थ क्वेश्चन है in WAG9 Loco second letter shows, second letter क्या बताता है? WAG9 का ये सेकंड लेटर बताता है टाइप ऑफ ट्रैक्शन को, इसका ए ऑप्शन सही है। इसका फर्स्ट लेटर बताता है gauge of electric loco, broad gauge का है इसलिए डब्ल्यू यूज हुआ। सेकंड लेटर बताता है टाइप ऑफ ट्रैक्शन को, एसी है कि डीसी है कि एसी डीसी दोनों है। और इसका थर्ड लेटर बताता है टाइप्स ऑफ सर्विस की, यहाँ जी है, जी स्टैंड्स फॉर गुड्स, अगर पी रहता तो पैसेंजर के लिए यूज होता। इसका जो फोर्थ नंबर है इस ये दिखाता है series of electro electric loco, ये नाइन्थ सीरीज का है, इससे पहले वन टू थ्री ऐसे करके नाइन तक आया है। तो इसका टाइप ऑफ ट्रैक्शन हो जाएगा answer A option correct. Fifth number question है when one wheel of conventional loco slipping due to train, due to rains then which relay will act for sanding. अगर रेन की वजह से, बारिश की वजह से एक व्हील Conventional Loco का स्लिप कर रहा है तो कौन सा रिले एक्ट करेगा सैंडिंग के लिए, बालू गिराने के लिए कौन सा रिले एक्ट करेगा? तो ये होगा QD relay. Current differential relay use होता है सैंडिंग, अगर ये ऑपरेट होता है तो सैंडिंग पाइप से ट्रैक पे बालू गिरने लगता है और व्हील स्लिपिंग कम हो जाती है, व्हील स्लिपिंग से बचाता है इसको। तो फाइव का बी ऑप्शन करेक्ट है। सिक्स नंबर है in WAG seven which relay is used for auto regression of notches. Auto regression of notches के लिए Q fifty one relay use करते हैं, तो सिक्स का ए ऑप्शन करेक्ट है।
Crowbar protection in three phase loco is use to control. Crowbar protection use करते हैं किसी भी इक्विपमेंट को ओवर वोल्टेज या ओवर करंट से प्रोटेक्ट करने के लिए। तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में जिस इक्विपमेंट को प्रोटेक्ट करना होता है उसके पैरेलल में एक थायरिस्टर यूज करते हैं और इस थायरिस्टर का गेट का कनेक्शंस इससे रहता है जो जिस इक्विपमेंट को प्रोटेक्ट करना है। अगर रेटेड वोल्टेज से ज़्यादा वोल्टेज सप्लाई हुआ तो इसके गेट से इम्पल्स जाएगा और ये थायरिस्टर ऑन हो जाएगा और सीरीज में, और इसके साथ ये जो भी ओवर करंट है, ओवर वोल्टेज है, इस थायरिस्टर से पास कर जाएगा और ये डिवाइस इतना वाला पार्ट बच जाएगा। तो इसको हम कनेक्ट करते हैं input of V V V V V F inverter, variable voltage variable frequency के इनपुट में इसको यूज करते हैं क्रोबार प्रोटेक्शन टेक्निक को। एट नंबर क्वेश्चन है, which which of insulation used in auxiliary machine of conventional loco. Conventional loco के ऑक्सिलरी मशीन में कौन सा क्लास के इंसुलेटर यूज करते हैं? तो ऑक्सिलरी मशीन के लिए हाई क्लास इंसुलेटर यूज करते हैं, सी क्लास यूज करते हैं H S one five two five zero A traction motor में, ठीक है। तो इसका ऑक्सिलरी मशीन्स का पूछा तो ए ऑप्शन करेक्ट है। नाइन क्वेश्चन है, in three phase loco air gap flux maintained constant by which method. Three phase loco में स्टेटर और रोटर के बीच का जो एयर गैप है उसको कैसे मेंटेन करते हैं? तो इसको मेंटेन करते हैं वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी के रेशियो को फिक्स करके इसके एयर गैप को मेंटेन करते हैं। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, by changing voltage and frequency in same ratio. अगर ये रेशियो कांस्टेंट है तो फ्लक्स डेंसिटी इसके अंदर का जो फ्लक्स डेंसिटी है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी कांस्टेंट रहेगा। तो नाइन का ए ऑप्शन करेक्ट है। टेन नंबर क्वेश्चन है, overcharging cycle of BP in W A G nine loco is for what time. Overcharging cycle BP का नॉर ब्रेकिंग में 160 सेकेंड है, दो मिनट चालीस सेकेंड। बट एक बार आप लोग इसको देख के कमेंट कीजिएगा कि ये सही है कि नहीं। तो इसका मेरे हिसाब से डी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, during the regenerative braking of O H E, during the regenerative braking when O H E is non receptive then generated energy, अगर नॉन रिसेप्टिव है O H E, O H E supply को वापस नहीं ले रहा है तो रीजनरेटिव ब्रेकिंग में जो एनर्जी जनरेट होगा वो कहाँ जाएगा और कहाँ जाएगा, ये रेजिस्टेंस में वेस्ट हो जाना चाहिए। ठीक है, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो, होगा। 11 का बी ऑप्शन करेक्ट है। बाकी इसको भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि सही है या गलत। QCon relay is provided for, QCon relay static invert S I V का रिले है जो आउटपुट वोल्टेज ऑफ एस आई को बताता है, तो 12 का ए ऑप्शन सही है। 13 नंबर क्वेश्चन है, gear ratio of WAG-7 loco is, WAP-7 loco का गियर रेशियो क्या होता है? WAP-7 loco का गियर रेशियो 20/72 होता है, 20/72 सी में है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। ये इक्कीस एक सौ सात WAG9 loco के लिए यूज होता है। WAG9 के लिए दो गियर रेशियो रहता है, एक इक्कीस एक सौ सात का, दूसरा पंद्रह सतहत्तर का, ये दोनों यूज होता है। और WAP-7 loco के लिए 20/72, ये सी ऑप्शन इसका करेक्ट। 14 नंबर क्वेश्चन है, which liquid is used for cooling of IGBT. IGBT converter को कूल करने के लिए वाटर प्लस ग्लिसरॉल यूज करते हैं। वाटर 70% और ग्लिसरॉल 30% यूज करते हैं, तो 14 का बी ऑप्शन सही होगा। 15 नंबर क्वेश्चन है, QLM setting of WAG9 loco is, QLM setting WAG9 loco का 9 एम्पेयर होता है। ठीक है, तो 15 का बी ऑप्शन सही है। Road gauge of WAG-7 loco is, दो व्हील के बीच का डिस्टेंस रोड गेज होता है, ये होता है 1596 plus minus plus three minus one M M. Broad gauge का लेंथ 1676 होता है, वो अलग चीज़ है, 1676 पटरी के बीच का दूरी, लेकिन रोड गेज पूछेगा व्हील के बीच का दूरी, तो 1596 प्लस थ्री माइनस वन एम एम होगा, तो 16 का ए ऑप्शन करेक्ट।
IGBT is a 17 question है, I G B, IGBT is a, IGBT क्या है? Current control device, voltage control device, power control device, none. तो ये होगा इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर होता है, तो insulated gate voltage control device है। तो 17 का बी ऑप्शन सही है। आईजीबीटी एक वोल्टेज कंट्रोल डिवाइस है। 18 नंबर क्वेश्चन है, in DC series TM when speed is high then torque will be. DC series TM में जब स्पीड ज़्यादा होगा तो उसका टॉर्क कम हो जाता है, उसका ग्राफ डिक्रीजिंग होता है ऐसे, जैसे जैसे स्पीड बढ़ेगा टॉर्क का वैल्यू कम हो जाता है। ठीक है, तो 18 का torque will be low, A option सही होगा, जब स्पीड ज़्यादा होगा तो टॉर्क कम हो जाएगा। ठीक है, 19 नंबर क्वेश्चन है, diameter of condemned wheel in conventional electric loco is less than. Condemned dia पूछे तो इसका ऑप्शन होगा दस सौ सोलह एम एम, इससे अगर कम हो गया तो हम लोग यूज नहीं कर सकते। अगर हेल्दी कंडीशन में है, नया जो व्हील डाया होता है वो दस सौ संतानवे होता है Conventional Loco के लिए, और three phase loco के लिए दस सौ बिरानवे रहता है। हालांकि R D, R D S O के पास प्रपोजल भेजा गया कि दस सौ बिरानवे, बिरानवे को भी बढ़ा करके दस सौ संतानवे कर दिया जाए ताकि उसका व्हील का लाइफ इम्प्रूव हो जाए। तो डायमीटर ऑफ कंडेम्ड व्हील ये होगा दस सौ सोलह एम एम, उन्नीस का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, RPS is connected R permanent shunt resistor, ये सर्किट में देखे थे कि RPS जो होता है एमएफ के पैरेलल में होता है, ये एमएफ है और इसके पैरेलल में कनेक्टेड होता है RPS, तो in parallel to TM field winding, B option correct हो जाएगा इसका, RPS। ठीक है, तो RPS is connected in parallel of TM field winding, B option इसका करेक्ट। 21 नंबर है, in three phase electric loco when maximum rated voltage to TM is over, अगर मैक्सिमम रेटेड वोल्टेज TM का ओवर हो गया then high speed running can be achieve, तब हाई स्पीड कैसे अचीव करेंगे? तो कैसे अचीव करेंगे? फ्रीक्वेंसी को स्क्वायर में बढ़ा करके हाई स्पीड को अचीव करेंगे, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा।
22 नंबर क्वेश्चन है, QLM relay is a, QLM relay एक करंट रिले है जो ट्रांसफार्मर के प्राइमरी में कनेक्टेड होता है, उसको प्रोटेक्ट करता है, ट्रांसफार्मर प्रोटेक्शन के लिए यूज होता है। 23 नंबर क्वेश्चन है, the value of R H O B A in WAG-7 loco, WAG-7 में आर एच ओ बी ए का रेटिंग कितना होता है? होबा के साथ, ये होबा स्विच होता है और इसके साथ पैरेलल में R H O B A connected रहता है, जिसका वैल्यू है 210 ओम। ये हाई रेजिस्टेंस हुआ। अगर होबा को बाईपास करना होता है तो इसको ऑन ऑफ कर देते हैं, जब ये ऑफ हो गया तो ये सर्किट इधर से करंट पास करता है और करंट को कंट्रोल करता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया सी, 210 ओम। 24 नंबर क्वेश्चन है, tap changer run time for all 32 notch is, 32 notch तक जाने के लिए टैप चेंजर को कितना टाइम लगता है? ये 11 से 13 सेकंड लगता है उसको। तो 24 का डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rating of transformer used in WAP nine, W A P nine नहीं होगा, WAP seven with hotel load is, hotel load के साथ डब्ल्यू ए पी सेवन की रेटिंग होती है ट्रांसफार्मर की seven four seven five K V A, और इन और इम्प्रूव्ड होटल लोड के साथ होता है seven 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 five K V A. तो ये दोनों याद रखना है कि नॉर्मल पूछे तो seven four seven five K V A hotel load की कैपेसिटी, इसमें होटल लोड की कैपेसिटी ज़्यादा हो जाता है 1245 के वी ए शायद होटल लोड की कैपेसिटी है, तो सेवन फोर सेवन फाइव है, तो यही ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है। Setting of maximum current relay in three phase loco W A P seven is, maximum current relay की सेटिंग होती है 3.5 एम्पेयर WAP 7 loco में, तो 26 का डी ऑप्शन करेक्ट है। एडिशनल 27 नंबर क्वेश्चन है, additional C two relay valve of conventional loco is used, conventional loco के एडिशनल सी टू रिले वाल्व का यूज किस में होता है? बीपी के ब्रेक पाइप के प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, range of frequency of drive converter is in WAG9 loco. Drive converter side में फ्रीक्वेंसी का रेंज कितना होता है? तो इसी फ्रीक्वेंसी पे TM काम करता है, इसका रेंज होता है sixty five to one thirty two hertz. तो इसका 28 का बी ऑप्शन करेक्ट। आगे है tan delta test is done to ensure. Tan delta test basically insulation resistance को फाइंड करने के लिए किया जाता है, क्योंकि केबल के पास जो है करंट का वैल्यू अगर केबल प्योरली कैपेसिटिव हो तो 90 डिग्री वाला करंट पास करेगा। अगर उसमें कितना रेसिस्टिव पार्ट है ये बताता है टेन डेल्टा टेस्ट कि केबल के कैपेसिटर के साथ साथ कितना रेसिस्टर है, ये कंपोनेंट भी बताता है। ये इंसुलेशन रेजिस्टेंस को इंश्योर करता है टेन डेल्टा टेस्ट। तो 29 का बी ऑप्शन करेक्ट। 30 नंबर क्वेश्चन है, axle load of WAG9 loco. WAG9 loco का Axle load कितना होता है? तो WAG9 में 6 Axle होते हैं और लोको का वेट है 123 टन। तो 123 टन को 6 से डिवाइड कर देंगे तो 20.5 आएगा। तो 30 का बी ऑप्शन करेक्ट है कि axle load of WAG9 loco is 20.5 ton होगा। फिर number of teeth in the gear of WAP9, WAP9 नहीं, WAP7 loco are बीस, बीस बहत्तर था, बीस बहत्तर तो बहत्तर हो जाएगा इसका number of teeth in the gear. एक सौ सात WAG9 में होता है और 77 भी WAG9 में होता है। तो यहाँ पे number of teeth in WAP7 का पूछा तो बीस बहत्तर, बहत्तर टेथ होता है। Auxiliary winding KV rating of three phase loco is, auxiliary winding का वोल्टेज रेटिंग 1000 वोल्ट होता है three phase loco में। 32 का ए ऑप्शन करेक्ट है। Twin beam headlight works on, twin, twin beam headlight कितने वोल्ट पर काम करता है? ये काम करता है 24 वोल्ट डीसी। 110 वोल्ट के डीसी को चॉपर के हेल्प से 24 वोल्ट डीसी में कन्वर्ट करके ट्विन बीम हेडलाइट काम करता है। तो 33 का डी ऑप्शन करेक्ट है।
34 क्वेश्चन है, rating of megger use to in, uh, measure I R of loco T F P 25 K V primary winding is. 25 K V primary winding के आई आर को मेजर करने के लिए किस रेंज का मेजर, मेगर यूज करेंगे? ये 2.5 के वी के मेगर से हम इस रेंज तक मेजर कर सकते हैं। तो 34 का सी ऑप्शन करेक्ट है, 2.5 के वी। ठीक है। 35 नंबर क्वेश्चन है, type of bogie used in WAG-7 loco is. WAG-7 में कौन सा किस टाइप की Bogie यूज करते हैं? तो WAG-7 में Fabricated टाइप की Bogie यूज होती है। तो 35 का बी ऑप्शन करेक्ट है, Fabricated Bogie होगा, कोको होगा और हाई एडहेशन होगा। ये तीनों प्रॉपर्टीज है WAG-7 का, Fabricated, कोको, हाई एडहेशन, ये तीनों प्रॉपर्टीज WAG-7 loco का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rating of SI unit is used in conventional loco. SI unit 180 K V A का होता है, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट है, एसआई यूनिट की रेटिंग 180 के वी ए होती है। 37 नंबर क्वेश्चन है, in three phase loco series resonant circuit installed with the DC link to suppress. DC link के साथ सीरीज रेजोनेंट सर्किट लगा रहता है, फिजिकल लोकेशंस का ट्रांसफार्मर के टैंक में होता है, ये सेकेंड हार्मोनिक को रिड्यूस करता है, सप्रेस करता है। तो 37 का ए ऑप्शन करेक्ट है। 38 है, if harmonic filter bypassed during the running of loco then, अगर हार्मोनिक फिल्टर को बाईपास करेंगे तो लोको का स्पीड 40 के एम पी एच से कम ही हो जाएगा, तो speed will reduce to 40 K M P H. इसका मैक्सिमम स्पीड लोको का 40 के एम पी एच रह जाएगा अगर हार्मोनिक फिल्टर को बाईपास करते हैं। हार्मोनिक फिल्टर ट्रांसफार्मर के प्राइमरी का एक पार्ट है। 39 नंबर क्वेश्चन है, filter winding K V A rating of WAG-9। Filter winding की के वी ए रेटिंग 400 के वी ए होता है। फिल्टर वाइंडिंग भी ट्रांसफार्मर सर्किट का ही पार्ट है, तो फिल्टर वाइंडिंग की के वी ए रेटिंग 400 के वी ए होती है। 40 नंबर क्वेश्चन है, in DC series TM starting torque will be. DC series TM में Starting Torque किसके Proportional होगा? तो टॉर्क Proportional होता है फाई आई ए के। स्टार्टिंग में DC series मोटर है, इसलिए इसका फ्लक्स Armature current के Proportional हो, होगा, तो एक और करंट यहाँ पे आ जाएगा आई ए, क्योंकि ये फ्लक्स आई ए के Proportional है, तो total torque I A square के Proportional होगा, तो proportional to armature current, square of armature current, ये ऑप्शन सही होगा, ए ऑप्शन सही होगा इसका। जब ये सैचुरेट कर जाता है, अगर फील्ड सैचुरेट कर गया तो फाई का वैल्यू कांस्टेंट हो जाता है, उस केस में टॉर्क करंट के Proportional होगा, लेकिन स्टार्टिंग में ये फाई भी आई के Proportional होता है, एक आई पहले से है तो टॉर्क आई स्क्वायर के Proportional होगा। Q D two is provided between T Ms. Q D two four और फाइव टी एम के बीच में लगे होते हैं, पहला और छठा टी एम के बीच में कुछ नहीं लगा रहता है, दूसरा तीसरा के बीच में क्यू डी वन, चौथा और पांचवा के बीच में क्यू डी टू यूज होता है, करंट डिफरेंशियल रिले यूज होता है। 41 का डी ऑप्शन करेक्ट। 42 नंबर का क्वेश्चन है, earth fault relay QOP-2 pickup at, ये 50Volt पे ऑपरेट होता है earth fault relay QOP-2। Power circuit में अगर कुछ फॉल्ट आ गया तो QOP-2 ऑपरेट होता है 50Volt पे। 43 क्वेश्चन है, 43 number, how many pantograph are installed in both unit of WAG twelve loco. WAG twelve में कितने पेंटोग्राफ होते हैं? दो ही पेंटोग्राफ होते हैं, दो चार Bogie होता है, तो इसलिए दे दिया कि लोगों को लगे कि चार इसमें पेंटोग्राफ यूज होगा, लेकिन दो ही पेंटोग्राफ यूज होते हैं, एक आगे एक पीछे। 44 नंबर क्वेश्चन है, in Arno converter W phase winding has how much more turn compare to other phase U and V winding. W phase winding में नंबर ऑफ टर्न ज़्यादा होता है यू वी के कंपैरिजन में। आर्नो कन्वर्टर की बात कर रहा हूँ, उसमें डब्ल्यू फेज में नंबर ऑफ टर्न ज़्यादा होता है। कितना ज़्यादा होता है? 10% ज़्यादा होता है। तो 44 का सी ऑप्शन करेक्ट है।
45 का value of R P G R in conventional loco. Conventional loco में ग्रेजुएटर के, ट्रांसफार्मर के ग्रेजुएटर के साथ R P G R connected होता है, परमानेंट रेजिस्टर कनेक्टेड होता है, जिसकी वैल्यू होती है 1 लाख ओम या 100 किलो ओम। तो 45 का ए ऑप्शन सही है। 46 नंबर क्वेश्चन है, in WAG9 loco BP is overcharged up to. WAG9 loco में बीपी को 5.4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक चार्ज करते हैं। 46 का डी ऑप्शन सही है। बीपी का प्रेशर होता है 5.0 केजी, इसको ओवरचार्ज करते हैं 5.4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर तक। 47 नंबर क्वेश्चन है, in WAG9 loco maximum braking pressure to brake cylinder by A9। ये लास्ट वाला वीडियो में शायद 1.8 में बोला था, इसका करेक्ट आंसर 2.5 होगा कि WAG9 loco में brake cylinder, अ, में maximum pressure 2.5 KG पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। 47 का बी ऑप्शन सही है। Rated maximum voltage of TM used in WAP-7 loco is, WAP-7 three phase loco में TM का मैक्सिमम वोल-, मैक्सिमम वोल्टेज रेटिंग कितना होता है? ये होता है 2180 वोल्ट। 2180 वोल्ट तक सप्लाई करते हैं TM को WAP-7 loco के लिए। तो 48 का ए ऑप्शन करेक्ट है। 49 नंबर क्वेश्चन है, how many total batteries are used in WAP-7 loco. WAP-7 loco में टोटल 26 बैटरी यूज होता है, दो बैटरी बॉक्स होता है, दोनों में 13-13 बैटरी लगे होते हैं, दोनों मिला के 110 वोल्ट डीसी सप्लाई करता है। लास्ट क्वेश्चन है, which, which type bogie is used in WAG-7 loco. WAG-7 loco में कौन सी Bogie यूज होता है? तो इससे पहले डिस्कस किए थे कि कोको होगा, हाई एडहेशन होगा और Fabricated होगा। तो Fabricated रहता तो उसको क्लिक करते, ये दोनों होला, होगा, हालांकि अगर एक चुनना रहे तो हाई एडहेशन पे हम लोग टिक करेंगे। तो 50 का सी ऑप्शन करेक्ट है। इस तरह हम लोग 50 क्वेश्चन डिस्कस किए। अगर किसी क्वेश्चन में किसी को कोई आपत्ति हो तो डिटेल के साथ कमेंट में बता सकते हैं। You are most welcome. Again thank you, thank you, thank you to everyone for watching this video.